अच्छा सुनो सब्सक्राइब करते वत ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ओनलाइन आऊ तो तुम्हारे फोन की भी घंट नमस्कार दूस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेट एक्जाम 2023 लेटेस्ट अपडेट के बारे में तो आज हमारी तारीक हो चुकी है 10 जुलाई 2023 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग नियूज 1-3 समेश्टर रिजल्ट पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे और दोस्तो फेल शात्रों के लिए बड़ी कुस कबरी को देखेंगे और दोती है चतुरता समेश्टर बैक पेपर डेट सीट की भी अपडेट को देखेंगे कैसे पता करेंगे आप लोग स्पेल होंगे कि पास होंगे एक और बड़ी खबर हम आपके सामने रखते बिहार सिच्छक भरती में आवेदन के लिए मातर दो दिन बचें 12 जुलाई लाज टेट है अगर आप लोग आवेदन नहीं करेंगे तो इसनी बड़ी सिच्छक भरती से आप लोग हाथ दो बैटेंगे 89,943 टोटल पद है अगर आप लोग आवेदन करेंगे तो आपको सिच्छक भरती में पेपर देने का मौका मिलेगा सीटेट का पेपर 20 अगस को हो रहा उसके बाद आप लोग 24 अगस को 12 सुपर टेट का पेपर देकर नौकरी लेंगे ज़्यादा बच्चे आवेदन नहीं करेंगे नौकरी पाने के चांसे 50% से भी ज़्यादा रहेगा सबी बच्चों का चाहे लड़का हो या लड़की ठीक है एक बात और ज़रा यहाँ पर ध्यान रखेंगे अभी हमारा डियलेट का प्रैक्टिकल होने वाला है तो नम्मर आप लोग कॉलेट से ज्यादा से ज्यादा नम्मर की डिमांड करिए कि पूरे नम्मर मिले जितने ज्यादा नम्मर मिलेगा उतना ही सिच्चक बढ़ती में मेरिड बनती है तो आपको उसका फैदा मिल जाता है ठीक है एक बात तो यह क्लियर हो गई अब देखे आप में से काफी बच्चों के मन में सवाल है कि जो बच्चे यूपी के हैं क्या वो ब्यार से चक भरती में आवेदन कर सकते हैं जी यहां 200% आवेदन कर सकते हैं किसी कन्क्यूजन में मत रहेगा जोती मोरे वाला केस, HDM वाला केस इतना ज़्यादा वायरल होगे लेकिन आप लोग को काफी बच्चों की यह तक ने पता कि सभी बच्चे आवेदन कर सकते हैं अगर आप लोग का DLA कंप्लीट नहीं है मंदल का गिराओ, बिहार से अपडेट आ रहे हैं देख रहे हैं दोस्तो, 16.3,6,6,6 की बल्ले-बल्ले हो गए तो आप देख सकते हैं हर जगे बढ़ियां-बढ़ियां कपर सीटेट को लेकर जो कुछ कपरी देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों देखिए यहाँ पर लिख कर आ रहा है न, 31 अगस तक आप लोग का बही है डीलेट यह बीट का पोर्स, जो भी आप यहाँ पर डालेंगे डीलेट कर रहे हैं वो यहाँ पर, आप दोस्तों देखिए सीटेट को लेकर यह देखिए यहाँ पर आपको यहाँ पर गोशड़ा कर रहे हैं कि आपका पेपर 31 से पहले हो जाएगा, सीटेट का पेपर की डीट 20 तारीक आ चुकी है ठीक है, तो जरा भ्यान रखिएगा, फॉर्म भर दीजाम आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपका मन है, टीचर बनेगा तो इससे अच्छा विकल्प नहीं मिलेगा हाँ, एक कंडिशन यह है कि आप लोग की जो नौकरी है वो बिहार में लगेगी, ठीक है, बिहार में पेपर देने भी जाना पड़ेगा, यूपी में इसका पेपर नहीं होगा, जो सेंटर बनेगा, बिहार में बनेगा और जो सेलरी बनेगी 25,000 बेसिक हैं, बाकी जो बढ़के आएगी, मान कीचली का 40 प्लस सेलरी हो जाएगी, अच्छी खाती सेलरी है, यूपी में देख सकते हैं, जल्द अस्थित में आ जाएगा, राजे सिच्चा सिवा चैनायो, ठीक है, यह सबब यह आने वाला आया नह बेसिक्स लेकर उच्छे सिच्चा तक के एडिट, विद्ध्यालों में सिच्चकों की भर्ती के लिए कठित किये जा रहे, राजे सिच्चा सेवा चैनायो के जल्द, अस्थित में आने की संभाह उना ए, ठीक है, इसके अस्थित में आने के बाद उच्चितर सिच्चा आयोग और मादमिक सिच्छा सेवा चैन बोड को खत्म कर दिया जाएगा कर्मचारियों को नए आयोग में बेज दिया जाएगा सिच्छक भरती की तैयारी करने वाले प्रतियोग्यों को नए आयोग का बेसफरी से इंतजार है प्रतियोग्यों की मांग है कि जल्द से जल्द सिच्छक बढ़ती प्रत्रिया सुरू की जाए नए आयोग में समाहित होंगे उचितर और चैन बोर्ड देखिए एक बात याद रखिएगा अभी आप लोग विहार में अगर आप लोग को नौकरी मिल जाती है अच्छी बात है जब यूपी में वैकेंसी आगे आप लोग य इतनी अच्छी नौकरी नौकरी बहुत ही बहतर है बाकि आपकी पूश्टिक आप रोगी वह एक अलग बात है अच्छी वैकेंसी है छोड़ी ए गमत मौका आप लोग जहां पर पंद्रा सुपदों पर आविदन होता है जहां पर एक हजार पत आते हैं वह आली वैकेंसी तो आप लोग छोड़ देने अब जहां पर एक लाग सतर अजार पत है वह वैकेंसी अगर आप छोड़ देंगे तो हम नहीं कहेंगे किस से बढ़ी कलती है आपकी कोई होगी ठीक है लाग और पर आपने डीलेड याट के कोर्स में खर्च कर दिया है जो बच्चे प्रयाग जो आपके काम की चीज़ है आधने तो कल अगर आपको नौकरी मिल जाएगी लाइफ सेट है ठीक है तो ज्यादा सोचना नहीं है नौकरी पहले लेना है अधिक जानकारी क्लिए डीलेड रिजल्ट.com वेबसाइट जानते एकदम जाएएगा कोई एड इस समय नहीं आ रहा जाएगा तो सिंपल ती बात है कि उसमें लिखा ये कि जो टाइम लैन दी गई है उससे पहले आप लोग का परिपर हो जाना चाहिए लिखें आप लिखा है ना साफ साफ कि मेरे सिच्छक पात्रा परिच्छा कायोजन इससे पहले पूड़ हो जाएगा पेपर हो जाएगा ये लिखा ना कि ये लिखा एक रिजल्ट आजाएगा तो आप लोग को बिल्कुल भी परिसान नहीं होना है ठीक है बाकि जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे सिच्छक भरती के तैयारी करते रही है अभी एक बात और आपको बता दे आपके कि अभी सबी बच्चे बिल्कुल नहीं जानते इसके बारे में ठीक है जाता कि तैयारी किसी के नहीं है जितनी तैयारी आपके तैयारी आपके दोस्तों की भी है तो यह मत सोचेगा कि आपके जो साती लोग है बैया हुंको सब तैयार है उखाली पेपर के लिए बैठे है पुछ नहीं है, बहुत से बच्चों ने अभी तक किताब तक नहीं खरीदी, तो बिल्कुल भी परिसान मत हुई चरिए, हम पहले ऑफिशल वेबसाइट भी आपको दिखा देते हैं, जहां पर बिहार सिच्चक भरती के लिए आप इधन चल रहा है, तो दोस्तों सबसे पहल दिया गया है कि मेरे सिच्चक पात्रता परिच्चक आयोजन दिनांग 31-23-23 तक पूड़ हो जाएगा, मैं इसकी 100 गोसड़ा करता या करती हूँ, तो इस पर आपको टिक करके एक PDF जो आपका मतलब admit card या application form है, उसको यहाँ पर upload कर देना, seated का भी admit card नहीं है, तो application form जो अचा का योजन मतलब जो भी आपका paper है, डीलेड या बीड में, आपका 31 अगत सा complete हो जा रहा है, ठीक है, तो दोस्तो इसके लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ आपर बिलकुल बढ़ियां वाला मौका दिया जा रहा है, तो अब गलती मत करिएगा, ठीक ह तो यहाँ पर आपको एक certificate upload करना पड़ेगा, सीटेट के लिए आप admit card या application form upload करेंगे, काफी बच्चों को मन में confusion ना तो और एक बात और आपको बता दे, जो यह form आप complete करते हैं, यहाँ पर देख लिए timing चल रही है, 15 मिनिट में दोस्तों आपको अपना graduation का, अपना subject name, passing यह सब, ठीक अब पूरा complete करना है, मातर 15 मिनिट का समय मिलेगा, website ने चलेगी, कोई दिक्कत रहेगी, तो आप परिसान होंगे, ठीक है, तो उमीद करते हैं, कि जो बच्चे आपेरिंग वाले हैं, अब उनकी confusion दूर हो गई होगी, जल्दी से form बरिए, 12 तारिक last date है, अग पेस्ट